नमस्कार, मैं Vaibhav Kulshreshtha Prince Civil Services YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे Union Budget 2022-23 के बारे में, जिसको 1 फरवरी 2022 को हमारी फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा लोकसभा में पेश किया गया है। तो इस क्रम में आज हम ये जानेंगे कि Union Budget क्या होता है, इसका इंट्रोडक्शन और उसके बाद इस बजट की क्या-क्या मुख्य बातें रही हैं इसको समझेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि Union Budget से पहले एक दिन पहले यानी कि 31 जनवरी को इकोनॉमिक सर्वे पेश किया जाता है, जिसमें जो करंट की फाइनेंशियल ईयर चल रही है उसके बारे में आंकड़े दिए जाते हैं कि क्या हमारा प्रोग्रेस है, हमारी प्रोग्रेस की रिपोर्ट दी जाती है, सरकारी आंकड़ा है इसीलिए महत्वपूर्ण है। और इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है जिसको आप इस दिए हुए लिंक से देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं बजट के बारे में। और बजट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के Article 112 में एनुअल financial statement के नाम से दर्ज है। बजट नाम से आपको कहीं पर भी कोई शब्द नहीं दिखाई देगा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। यहां पर एनुअल financial statement है और इस स्टेटमेंट में सरकार को कितना रेवेन्यू मिल रहा है, उसको किस तरीके से सरकार खर्च करती है आने वाले नए साल यानी कि नए फाइनेंशियल ईयर के लिए, उसके बारे में एक स्टेटमेंट दिया जाता है। तो ये तो एक ओवरऑल एक व्यू हो गया बजट के बारे में। बजट पहले 28 फरवरी को यानी कि फरवरी के अंतिम दिन इसको लॉन्च किया जाता था, सदन में रख के बताया जाता था और उसके बाद 2017 से ये प्रथा में बदलाव लाया गया और 1 फरवरी 2017 से पहली बार बजट को इस फर्स्ट फैब को लॉन्च किया जाने लगा। और इकोनॉमिक सर्वे का आपको पता ही है कि 1964 से 1964 तक, 1951 से लेके 1964 तक इकोनॉमिक सर्वे और बजट दोनों साथ में पेश किए जाते थे। लेकिन 1964 के बाद अब इसमें बदलाव कर दिया गया, इकोनॉमिक सर्वे पहले लॉन्च किया जाने लगा और उसके बाद फिर हमारा बजट आता है। तो ये बजट की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, महत्वपूर्ण तथ्य हैं। और इसके साथ साथ 2017 से ही एक और नया कार्य किया गया कि जो रेलवे बजट अलग से पेश किया जाता था उसको भी Union Budget के साथ मर्ज करा दिया गया और इस तरीके से मर्जर हो गया। रेलवे बजट के लिए अलग से कोई बजट नहीं दिया जाता। ये जो बजट है हमारे लोकसभा में ही सबसे पहले इसको रखा जाता है, राज्यसभा में इसको नहीं रखा जाता है।
और सरकार इस बजट के माध्यम से आने वाली फाइनेंशियल ईयर यानी कि 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 तक सरकार किस तरीके से कार्य करेगी, उसके लिए कितना खर्चा जरूरी है, कितना सरकार उसमें फंड डालना चाहती है, तो सरकार consolidated fund of India, contingency fund, public account के माध्यम से सरकार पैसा निकालती है और जो कि संसद के द्वारा पारित किया जाता है। तो इस तरीके से ये बजट की एक इंट्रोडक्टरी जानकारी है। अब जब बजट आता है तो बजट के ऊपर निगाहें प्रत्येक भारतीय की होती हैं कि हमारे लिए क्या होगा, हमारे लिए ऐसा क्या खास है। तो ये वही बाहुबली वाला दृश्य है जिसमें लोग देख रहे हैं भौचक्के होकर के हमारे लिए क्या नया आने वाला है। और इधर से हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ये बजट लेके आती हैं जो ये बताती हैं कि this budget continues to provide impetus for growth, जो समृद्धि है हमारा बजट उसके लिए निरंतर कार्य करेगा, उसी पर आधारित है। And it lays a parallel track of blueprint for the Amrit Kaal. हम अमृत काल मना रहे हैं, हमारे स्वतंत्रता के उत्सव को हम अमृत काल में हमने इसको मनाया है। And which is futuristic and inclusive, this will directly beneficial for our youth, women, farmers, schedule caste, schedule tribes, means हमारे समाज के जितने भी तबके हैं, जितने भी वर्ग हैं, उन सभी के एक साथ लेकर इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में इसमें बात की गई है। तो अगर हम ओवरऑल ये देखें कि क्या-क्या महत्वपूर्ण जानकारी यहां पर हमें मिलती है इन्फोग्राफिक्स के माध्यम से, तो सबसे पहले देखिए goals of Amrit Kaal, India at 75 to India at 100। 75 हमारे स्वतंत्रता हमें जब मिली 15 अगस्त 1947 से, तब से लेके अब तक 75 साल हो चुके हैं और इन, अब हम उसी को अमृत काल के रूप में मना रहे हैं। और उसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर रखी गई हैं कि हमारा फोकस किसके ऊपर होगा। फोकस ऑन ग्रोथ, हमारी जो समृद्धि दर है उसको हमें बढ़ाना है। एंड ऑल इंक्लूसिव वेलफेयर, चाहे इंक्लूसिव का मतलब समाज के जितने भी वर्ग हैं उन सभी को एक साथ मिलकर कल्याण करना है, सभी का कल्याण होना चाहिए, ऐसी समृद्धि देखनी है। Promoting technology enabled development and energy transition and climate action, चाहे वो एनवायरमेंट का पहलू हो, पर्यावरण को भी हमें संतुलित बना के रखना है, पर्यावरण हानि कम से कम हो, और इसके साथ साथ टेक्नोलॉजी इनेबल्ड डेवलपमेंट, टेक्नोलॉजी के आधार पर हम अपना विकास करें, उस पर भी हमें लगातार बल देना है, सरकार यह काम करेगी। Virtuous cycle starting from private investment crowded in by public capital investment. तो इन्वेस्टमेंट को अपने यहाँ आकर्षित करके जो बेसिक फोर फैक्टर्स होते हैं किसी भी प्रोडक्शन के लिए, C for capital, E for entrepreneur, L for land and L for labour. तो ये जो सी ई डबल एल है इसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है कैपिटल। तो कैपिटल हमारे पास इन्वेस्टमेंट के माध्यम से आ सकती है, जिसके यूज हम अपने यहाँ ग्रोथ और डेवलपमेंट में कर सकते हैं। तो इस तरीके से सरकार ने यहाँ पर चार महत्वपूर्ण चीजों के ऊपर अपनी प्रायोरिटीज बनाई है। ये फोर प्रायोरिटीज हैं सरकार की, जिसमें से एक है पीएम गति शक्ति, देखेंगे अभी ये क्या है। दूसरा है इंक्लूसिव डेवलपमेंट। इंक्लूसिव डेवलपमेंट में सारी चीजें आती हैं, वहीं पीएम गति शक्ति ये इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के ऊपर काम करती है। और फिर है फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट, किस तरीके से हम इन्वेस्टमेंट को अपना मैनेज करेंगे, इन्वेस्टमेंट कैसे ज्यादा से ज्यादा आ सकता है। प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट, अपने यहाँ प्रोडक्शन कैसे और बढ़ाना है, इन्वेस्टमेंट कैसे बढ़ाया जाए, सनराइज अपॉर्चुनिटीज, किस तरीके से हम अपॉर्चुनिटीज या अपने यहाँ एंटरप्रेन्योरशिप को और बढ़ावा दे सकते हैं, energy transition and climate action. ये कुल मिला के चार प्रायोरिटी हैं जिसके ऊपर सरकार ने मुख्य ध्यान दिया है। और इन आने वाली फाइनेंशियल ईयर में इन चार पहलुओं के ऊपर सबसे ज्यादा गौर फरमाया जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें पीएम गति शक्ति की, तो it is a transformative approach for economic growth and sustainable development and this approach is driven by seven engines. और सात इंजन क्या है इंफ्रास्ट्रक्चर में? रोड, रेलवे, एयरपोर्ट, पोर्ट्स और इसके साथ साथ mass transport, waterways, logistic infrastructure. और ये सभी महत्वपूर्ण, ये सात महत्वपूर्ण पहलू हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में। और इंफ्रास्ट्रक्चर जितना ज्यादा बेहतर होगा, जितना ज्यादा बेहतरीन ढंग से उसको विकसित किया जाएगा, उतनी ही बेहतर ढंग से हमारे यहाँ प्रोडक्शन का लेवल बढ़ेगा, हमारी जीडीपी का साइज बढ़ेगा, नेशनल इनकम बढ़ेगी, मींस ग्रोथ बढ़ेगी, और ग्रोथ बढ़ेगी तो विकास तो अवश्यंभावी दिखाई ही देगा। तो पीएम गति शक्ति में यहां पर क्या-क्या बातें की गई हैं महत्वपूर्ण, उनको देख लेते हैं। ये जो आने वाली फाइनेंशियल ईयर है 2022-23, उसमें हमारे जो नेशनल हाईवे हैं उनको कंप्लीट किया जाएगा 25,000 किलोमीटर इस पूरे फाइनेंशियल ईयर में। ये सरकार का दृढ़ निश्चय है कि हम 25,000 किलोमीटर बिल्ड कर देंगे, नेशनल हाईवे को बढ़ा देंगे। Unified logistic interface platform, open source mobility, integration of postal and railway network, जो पोस्टल और रेलवे नेटवर्क है उनको आपस में जोड़ दिया जाएगा। वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, हर एक स्टेशन से रिलेटेड वहां पर कोई प्रोडक्ट होगा उसको हम एक्सपोर्ट के लिए एक्सपोर्ट ओरिएंटेड करेंगे ताकि विदेश में हमारे यहाँ का सामान जाए। और वन स्टेशन वन प्रोडक्ट ये स्कीम है।
इसी तरीके से 400 न्यू जनरेशन वंदे भारत ट्रेन, 400 नई वंदे भारत ट्रेनें चली चलाई जाएंगी। Multi modal connectivity between urban transport and railway stations, नए नए ट्रेन्स, मेट्रो रेल्स बनाई जाएंगी और मेट्रो ट्राम्स, ये सभी चीज़ें बनाई जाएंगी सो that transportation जो है वो इजी हो जाए। नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्लान, तो जो पहाड़ी क्षेत्र है वहां पर रोपवे लगाया जाए सो that कम समय में आसानी से लोग एक जगह से दूसरी जगह चले जाएं, समय की बचत होगी और इसके साथ साथ धन की भी बचत होगी। And capacity building for infrastructure project, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए कैपेसिटी बिल्डिंग करना, उनको बनाने की क्षमता का निर्माण करना, इन सब के ऊपर बात की गई है पीएम गति शक्ति योजना में। यहां है Parvatmala national ropeway, PM Gati Shakti का ही एक पार्ट है, जिसमें रोपवे आपको दिखाई देते हैं। कहां पर? आप उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यानी कि किसी पहाड़ी क्षेत्र में। तो पहाड़ पे जब आप जाएंगे तो क्या होगा, बड़ी जिगजैग हेयर पिन बैंड्स आपको मिलते हैं, और इसका मतलब यह है कि वहां पर टाइम टेकिंग बहुत है, स्पीड हम ज्यादा कर नहीं सकते। इसका मतलब फ्यूल ज्यादा कंज्यूम हो रहा है, पैसा ज्यादा खर्च हो रहा है, समय ज्यादा खर्च हो रहा है। तो ऐसे में रोपवे एक सस्ता माध्यम होगा, और सस्ता न सिर्फ मॉनेटरी माध्यम से, मॉनेटरी मीन से, बल्कि ये समय के मोड से भी ये एक सस्ता उपाय है, क्योंकि लोग कम समय में शॉर्टेस्ट पाथ को ट्रैवल करके अपने डेस्टिनेशन एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक जा सकते हैं। तो इसको बनाने की बात की गई है। और फिर आता है PM development initiative for north east region, जो हमारा नॉर्थ ईस्ट भारत है, जिसमें सेवन सिस्टर्स आते हैं। ये सातों राज्यों को विकसित करने के लिए भी सरकार इसी पीएम गति शक्ति के माध्यम से कार्य करना चाहती है, ताकि वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो, और जब इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो जाएगा तो विकास की मुख्य धारा जब वहां से प्रवाहित होगी, वहां के लोग भी विकास की मुख्य धारा से जुड़ेंगे, तो इस तरीके से वो भी मेन स्ट्रीम में शामिल हो जाएंगे। फिर इसके बाद अगर हम देखें बजट एट अ ग्लांस, तो कितना रेवेन्यू रिसीट हमारे यहाँ रहा, रिवाइज्ड एस्टिमेट्स क्या हैं और बजट एस्टिमेट्स क्या है, इसके बारे में भी देख लेते हैं। तो receipts मीन्स सरकार को प्राप्ति हो रही है। रिसीट्स दो तरीके के हैं, रेवेन्यू और कैपिटल। तो रेवेन्यू receipts आप यहां पर देखेंगे, जो ऑरेंज कलर का है ये क्या है, this is the budget estimate. Means पिछली साल 1 फरवरी 2021 को श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा जब जो करंट की फाइनेंशियल ईयर चल रही है उसके लिए बजट रखा गया होगा, एट दैट टाइम ये एस्टिमेट उसमें बताया गया था, दिस इज बजट एस्टिमेट. और इसमें रेवेन्यू रिसीट कितना आ, अपने पास आ जाए, इसका टारगेट रखा था सत्रह लाख अठासी हजार चार सौ चौबीस। लेकिन दूसरा है आर ई, मींस इसके जस्ट बगल में रेड कलर का, इसमें आप देखेंगे तो हमारे, हम ये पाएंगे कि रेवेन्यू रिसीट हमारे टारगेट से कहीं ज्यादा अचीव हुए हैं और ये है बीस लाख अठहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस। इसी तरीके से कैपिटल रिसीट का टारगेट था सोलह लाख, मींस बजट एस्टिमेट था हमारा सोलह लाख चौरानवे हजार आठ सौ बारह, और वहीं पर आप यहां पाएंगे कि कैपिटल receipts का जो रिवाइज्ड एस्टिमेट है, मींस जो वास्तविकता हमें जितना अचीव हुआ है और अचीव हो जाएगा इकतीस जनवरी सॉरी इकतीस मार्च 2022 तक, वो है सोलह लाख इक्यानवे हजार चौसठ रुपए। इसका मतलब थोड़ा सा यहां पर तीन हजार का डिफरेंस है, बाकी लगभग बराबर ही है। अब हम बात करें अगर अगले फाइनेंशियल ईयर की, तो उसमें हम एस्टिमेट बनाया है कि भाई बाईस लाख चार हजार चार सौ बाईस रुपए रेवेन्यू रिसीट मिलेंगे और सत्रह लाख चालीस हजार चार सौ सतासी कैपिटल रिसीट मिलेंगे। इसी तरीके से expenditure की बात करें तो यहां पर आपको मिलेगा जो बजट एस्टिमेट है अगले साल का रेवेन्यू expenditure, सरकार जो खर्चा करेगी वो है इकतीस हजार चौरानवे सॉरी इकतीस लाख चौरानवे हजार छह सौ तिरसठ। वहीं कैपिटल expenditure सात लाख पचास हजार दो सौ छियालीस करोड़ रुपए ये अमाउंट है कैपिटल expenditure का। क्योंकि जो स्टेट पीसीएस एग्जाम है उसमें कई बार ऐसे आंकड़े भी पूछ लिए जाते हैं, इसीलिए ये आंकड़े काफी महत्वपूर्ण हैं हमारे लिए। अगर हम बात करें डेफिसिट की, घाटा, सो ट्रेंड्स इन डेफिसिट को अगर हम देखें तो फिस्कल डेफिसिट आपको यहां पर दिखाई देगा 2021-22 के लिए जो रिवाइज्ड एस्टिमेट है वो है 6.9 और उसको हमें आगे लेके 6.4 तक जाना है, क्योंकि आपको पता है एफआरबीएम एक्ट के तहत हमारा ये टारगेट है कि हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है it should be less than और equal to three percent of the GDP. तो यहां पर आप देखेंगे तो ये कितना है 6.9%, तो इसको कम करने की बात हो रही है 6.4%। वहीं प्राइमरी डेफिसिट आप अगर देखें तो ये 2.8% है हमारे जीडीपी का। वहीं अगर आप देखेंगे हमारा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट तो ये 2.6 है और इसके साथ साथ रेवेन्यू डेफिसिट 3.8 है। डेफिसिट का मतलब होता है कि हमारी जो आमदनी है वो खर्चे आ, हम आमदनी से ज्यादा खर्चा कर रहे हैं, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, मींस 50 पैसे का डेफिसिट है। तो ये डेफिसिट की बात होती है। इसके बाद अगर हम बात करें कि ट्रेंड्स इन टैक्स receipts, सरकार को टैक्स कितना मिल पाता है, तो ग्रॉस टैक्स receipts आप यहां पर देखेंगे और ग्रॉस टैक्स receipts में आप पाएंगे कि यहां पर जो बजट एस्टिमेट बनाया गया है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर का ये 10.7 है। यहां पर 10.7% ऑफ जीडीपी मींस ये 10.7% ऑफ जीडीपी हमने टैक्स से कलेक्ट करना है।
ठीक है, अभी के लिए इस फाइनेंशियल ईयर के लिए अगर आप देखेंगे तो ये 10.8% ऑफ जीडीपी है। ये रिवाइज्ड एस्टिमेट है इस करंट फाइनेंशियल ईयर का, ये ट्रेंड्स है। इसके बाद अगर हम बात करें resources transfer to states and UTs, क्योंकि केंद्र सरकार राज्यों को भी पैसा देती है, तो राज्यों को सरकार कितना पैसा देगी। पिछले बजट में जो एस्टिमेट बनाया गया था उसमें 13.89 लाख करोड़ रुपए देने की बात रखी गई थी, लेकिन वास्तविकता यह है कि रिवाइज्ड एस्टिमेट में 16.03 लाख करोड़ रुपए का रिवाइज्ड एस्टिमेट बना है। मींस जितना टारगेट था उससे ज्यादा ही पैसा सरकार ने, केंद्र सरकार ने राज्यों को दिया है। अब इस फाइनेंशियल ईयर में भी, मींस जो आने वाली फाइनेंशियल ईयर है उसमें सोलह दशमलव बारह है, सोलह दशमलव एक दो लाख करोड़ रुपए का ये बजट बनाया गया है जो कि स्टेट्स और यूटीज को दिया जाएगा for their development, so that वो अपने यहाँ भी विकास कर सकें। तो ये वो सभी की नंबर्स हैं कि भाई हमारे कितना रेवेन्यू receipts है, कैपिटल receipts कितना है, कितना डेफिसिट है, उसके आंकड़ा यहाँ पर दिया गया है। हालाँकि यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं है, बट फिर भी आप स्टेट पीसीएस के लिए इनको देख सकते हैं। फिर इसके बाद है सेंट्रल रेवेन्यू एंड expenditure, कि जो केंद्र सरकार का रेवेन्यू है और केंद्र सरकार के पास एक रुपए कहां से आता है, एक रुपए में कितना कितना पार्ट कहां से आ रहा है और एक रुपए में से कितना कितना पार्ट कहां जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण है, इससे काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं, not in UPSC but also in state PCS exams. So एक रुपए में से आप पाएंगे कि सबसे ज्यादा अमाउंट कहीं से आता है, वो 35 पैसा, एक रुपए में 100 पैसे, 100 पैसे में से 35 पैसे बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज, सरकार बोरो करती है, अदर लाइबिलिटीज है, वहां से 35 पैसे आ रहे हैं। वहीं उसके बाद आप पाएंगे दूसरे नंबर पे है goods and service tax, GST collection. तो जीएसटी कलेक्शन से सरकार 16 पैसे कमाती है। 100 पैसे में से 35 पैसे आ गए बोरोइंग और अदर लाइबिलिटीज से, और 16 पैसे आते हैं जीएसटी से। उसके बाद 15-15 पैसे कॉर्पोरेशन टैक्स और इनकम टैक्स से आते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि यहां पर आपको यूनियन एक्साइज ड्यूटीज हैं, जहां से 7 पैसे 7 पैसे मिलते हैं। वहीं नॉन टैक्स रेवेन्यू और कस्टम, इनसे 5 पैसे 5 पैसे आते हैं। सबसे कम अमाउंट आता है नॉन डेट कैपिटल रिसीट से, जो कि है 2 पैसा। तो इस तरीके से सरकार के पास आने वाला एक रुपए में से ये परसेंटेज अलग-अलग मदों में जाते हैं, मदों से आ रहे हैं। अब सरकार एक रुपए जो खर्च करती है वो कहां-कहां जाते हैं, किस तरीके से उसमें से पार्ट खर्च होता है। तो सरकार का जो पैसा है सबसे ज्यादा जो जाता है, आप यहां पाएंगे कि 20 पैसे इंटरेस्ट पेमेंट में जाता है। सरकार सबसे ज्यादा, क्योंकि बोरो किया हुआ है, यहां पर आप देखो बोरो किया हुआ है, जितना आप कर्जा लोगे उसी के हिसाब से इंटरेस्ट भी पे करोगे, तो इंटरेस्ट पेमेंट में सब कितना जा रहा है, 20 पैसे। उसके बाद फिर आप यहां पे पाएंगे कि 17 पैसे state share of taxes and duties, जो राज्यों के साथ शेयर में जो टैक्सेस होते हैं उनका बंटवारा किया था, उसमें 17 पैसे राज्यों को दे दिए जाते हैं। और उसके बाद आप आएंगे सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स, जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं उसमें 15 पैसे खर्च किए जाते हैं। फिर इसके बाद आप पाएंगे कि अदर expenditure में 9 पैसे खर्च होते हैं, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में 9 पैसे खर्च होते हैं, डिफेंस में 8 पैसे, सब्सिडीज में 8 पैसे खर्च होते हैं, पेंशन में 4 पैसे खर्च होते हैं और finance commission and other transfer में 10 पैसे खर्च होते हैं। तो इस तरीके से सरकार के पास एक रुपए कहां से आ रहा है और एक रुपए कहां जा रहा है, किस तरीके से, ये काफी महत्वपूर्ण डेटा है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद अगर हम बात करें सोर्सेज ऑफ डेफिसिट फाइनेंसिंग, क्योंकि जितनी भी इकोनॉमीज हैं मुख्यतः वो डेफिसिट में रहेंगी ही, क्योंकि उन्हें अपना विकास भी करना है। So sources of deficit financing, जब डेफिसिट होता है तो उस डेफिसिट को भरने के लिए सरकार पैसा कहां से ला रही है, उसको अगर आप यहां देखें तो आप यहां पाएंगे, पहले तो अगर हम करंट फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो येलो कलर का जो कॉलम है वो दिखाता है सिक्योरिटीज अगेंस्ट स्मॉल सेविंग्स, जो छोटी छोटी बचत है यूलिप टाइप, वो वहां से सरकार उनके माध्यम से पैसा उठाती है अपने घाटे को फिल करने के लिए। उसके बाद आप पाएंगे दूसरे नंबर पे यहां पर है ये dark chocolate type, draw down of cash balance, सरकार कैश ले लेती है सेंट्रल बैंक से। उसके बाद आप यहां पाएंगे कि कुछ मात्रा में सरकार स्टेट प्रोविडेंट फंड का भी यूज करती है और कुछ मात्रा में सरकार विदेशों से भी पैसा उठाती है, एक्सटर्नल डेट, एक्सटर्नल लोन भी लेती है। तो ये कुल मिला के सरकार का ये दिखाया हुआ है कि भाई कितना किससे सरकार अपना डेफिसिट फाइनेंसिंग कर रही है। तो इस आपको ध्यान क्या रखना है कि सरकार अपने घाटे को फिल करने के लिए जो सबसे ज्यादा पैसा यूज करेगी या करती है वो करती है सिक्योरिटीज अगेंस्ट स्मॉल सेविंग्स के माध्यम से। ठीक है, तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी है। इसके बाद अगर हम देखें कि सेंट्रल के गवर्नमेंट जो expenditure है सरकार के इस बजट में, सरकार का जो बजट है वो है टोटल उनतालीस लाख चवालीस हजार नौ सौ नौ करोड़ रुपए का, इतना ये सरकार का बजट अमाउंट है। उनमें से अलग अलग मद, pension, defence, health sector, interest, IT sector, इन सभी में सरकार ने खर्चा किया है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ज्यादा नहीं है, हमारे हमें बस ये देखना है कि इनमें बदलाव कितने हुआ है, किसमें ज्यादा बढ़ा है, किसमें कम हुआ है। तो इंटरेस्ट, चूंकि हमने बोरोइंग ज्यादा ली हुई थी तो इंटरेस्ट भी हमें ज्यादा देना पड़ेगा, तो दो दशमलव दो छह परसेंट इंटरेस्ट पे करने में जाएगा।
डिफेंस में हालांकि ज्यादा कोई बदलाव नहीं है। हेल्थ सेक्टर हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, तो छियासी हजार छह सौ छह करोड़ रुपए सरकार इस पे हेल्थ सेक्टर पे इस बजट में खर्च करेगी, और जो कि पिछली बार से थोड़ा सा कम है, माइनस हो चुका है 0.08%, इतना कम हुआ है। एग्रीकल्चर सेक्टर में भी हम देखें तो पिछले साल की अपेक्षा थोड़ा कम खर्च होगा, 0.08% कम खर्च यहाँ पर किया जा रहा है इस बजट में। अगर हम एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन सेक्टर आपको कहाँ मिलेगा, रूरल डेवलपमेंट में आ जाइए। रूरल डेवलपमेंट में भी 0.26% कम यहाँ पर आ, पैसा रखा गया है इस क्षेत्र के लिए। IT sector के लिए 1.26% जो बजट है वो उसको बढ़ा दिया गया है। डिफेंस सेक्टर की अगर हम बात करें तो उसमें कोई चेंज नहीं है, बदलाव नहीं है। ट्रांसफर टू स्टेट्स, राज्यों को फंड देने की बात करें तो सरकार ने 0.91% फंड बढ़ा दिया है। तो ये सभी बातें हैं। पेंशन में 0.03% कम हो गया है पेंशन फंड। तो ये सभी मेन चीजें हैं। इसके बाद अगर हम बात करें टैक्स प्रपोजल्स की, तो टैक्स प्रपोजल्स में कुछ खास बदलाव हुए नहीं है। मेन हमारे लिए ये है कि आम आदमी के लिए जो इनकम टैक्स स्लैब पहले थी वही अब तक है कि 2.5 लाख तक छूट है, उसके बाद फिर 5 लाख से स्टार्ट हो जाता है और वो सारी चीजें वैसी की वैसी ही हैं। Tax slabs unchanged and burden remains, burden अभी भी बना हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट है all inclusive welfare focus for 2022-23। Inclusive welfare means हम कल्याण करने के लिए, लोगों का कल्याण करने के लिए और कौन-कौन से क्षेत्रों में मुहिम अपनी चला सकते हैं, तो हर घर नल से जल। सरकार का ये टारगेट है कि अगले फाइनेंशियल ईयर में 3.8 करोड़ हाउस होल्ड्स के घर में नल लगा दिए जाएं, जिन, जिससे उनके घरों में जल जाए, जल पहुंच जाए, ताकि उनको बाहर नहीं जाना पड़े। पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख घरों का निर्माण किया जाएगा, आवंटन किया जाएगा। एस्पिरेशन ब्लॉक्स प्रोग्राम, जो ब्लॉक्स पिछड़े हुए हैं उनका विकास किया जाएगा एस्पिरेशन ब्लॉक प्रोग्राम के माध्यम से। Vibrant village programmes will develop villages on northern border, जो हमारा उत्तरी बॉर्डर है वहां पर गांवों को विकसित करने के लिए सरकार कुछ प्रयास करेगी। जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं उनको डिजिटली बैंकिंग माध्यम से, बिल्कुल जैसे बैंक जुड़े हुए हैं वैसे ही पोस्ट ऑफिस को भी लिंक कर दिया जाएगा। और इसके साथ साथ 75 digital banking units in 75 districts by scheduled commercial banks, जो शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनके माध्यम से 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स भी लगाई जाएंगी। ये वेलफेयर, इंक्लूसिव वेलफेयर के बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट एंड इन्वेस्टमेंट की, तो इन्वेस्टमेंट इसमें आप पाएंगे कि सबसे पहले तो ई पासपोर्ट, ये सरकार क्या कर रही है, अब ई पासपोर्ट भी जारी करेगी जिसमें चिप लगी होगी, जैसे आपके एटीएम या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड में लगे होते हैं, वैसे ही आपके पासपोर्ट में भी होगा। Support to 5G under PLI scheme, तो 5G को सरकार 2022 तक इस साल में ला देगी और हमारे बीच में अब 4G के बाद 5G आ जाएगा और इसके लिए सरकार ने अलग से फोकस किया है। IT bridges, telecom and networking products, इन सभी चीजों के ऊपर सरकार काफी फोकस कर रही है, ठीक है। इसके बाद हेल्थ सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो national digital health ecosystem will be rolled out, जो नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम है उसको बनाया जाएगा। National tele mental health programme will be launch for quality counselling, लोग फोन पे ही डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, उस प्रोग्राम को बनाया जाएगा। इंटीग्रेटेड आर्किटेक्चर जिसमें मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी, पोषण 2.0, अलग अलग प्लान अलग अलग नाम से उनको लॉन्च किया जाएगा, जिससे कि हमारे यहाँ जो हेल्थ सेक्टर में कमियाँ हैं उनको दूर किया जा सके। और इसके साथ साथ 2 lakh anganwadi to be upgraded to Saksham Anganwadi, जो 2 लाख आंगनवाड़ी हैं उनका अपग्रेडेशन करके सक्षम आंगनवाड़ी आंगनवाड़ी उसको नाम दिया गया है। तो ये प्रयास किए जा रहे हैं सरकार के द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करें core schemes get higher funding, कौन-कौन सी ऐसी सरकार की मुख्य स्कीम्स हैं जिनके बारे में सरकार ज्यादा ध्यान दे रही है, कोर स्कीम्स। तो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सभी स्कीम्स बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। इनके नाम, इनकी डिटेल्स आपको जरूर देखनी है। पहला है नेशनल हेल्थ मिशन, दूसरा है Jal Jeevan mission, national education mission, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि और आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। ये सभी वो कोर स्कीम्स हैं जिसमें सरकार ने अपना पैसा बढ़ा दिया है और अगर सरकार उसमें पैसा बढ़ा रही है तो इसीलिए हमारे एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है। इसके बाद फिर है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। तो ये प्रस्ताव रखा गया है कि इस बार इस फाइनेंशियल ईयर में यानी जो आने वाली है उसमें आरबीआई एक डिजिटल करेंसी, डिजिटल रुपी को भी लॉन्च कर देगी, तो काउंटर बैलेंस कर लेगा ये क्रिप्टो करेंसी को। और जो क्रिप्टो करेंसी में लोग अपना ट्रेड कर रहे हैं, लोग उसमें लगे हुए हैं, तो उससे अगर वो कोई प्रॉफिट कमाएंगे तो उस पर तीस परसेंट का हाई टैक्स भी लगाया गया है। तो आरबीआई एक डिजिटल रुपी लाने वाली है, इसको देखेंगे ये क्या करेगा और ये this will lead to more efficient and cheaper currency management system, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि मनी को प्रिंट करने की जरूरत नहीं होगी। हम जैसे पीडीएफ में इमेज को देखते हैं वैसे ही डिजिटल करेंसी होगी हमारी डिजिटल रुपी। देखते हैं जब आएगा तब डिटेल में उसके बारे में भी समझेंगे। एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर देखें तो एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ साथ फूड प्रोसेसिंग सेक्टर भी जुड़ा हुआ होता है।
तो record food grain production and enhance procurement, हमारे यहाँ आपने जस्ट इकोनॉमिक सर्वे देखा ही है, लगातार प्रोडक्शन बढ़ता चला जा रहा है। तो प्रोडक्शन तो बढ़ रहा है, अब प्रोडक्शन बढ़ने के बाद उसको कहीं रखने की व्यवस्था भी करनी होगी, सड़ ना जाए, खराब ना हो जाए, इसीलिए फूड प्रोसेसिंग की व्यवस्थाएं भी की जाएंगी, सरकार उसके ऊपर भी ध्यान लगा रही है। सो 2.37 lakh crore direct payment of MSP to 163 lakh farmers, एक सौ तिरसठ लाख फार्मर्स को 2.37 लाख करोड़ रुपए का डायरेक्टली पेमेंट हो जाएगा। Promoting chemical free natural farming, organic farming की तरफ बढ़ावा दे रही है, सो that chemical fertilisers का यूज ना हो और इसके साथ साथ जो कंपोस्ट पिट खाद वगैरह है उनका यूज हो, सो that हमारे बॉडी में केमिकल्स ना जाएं, हमारे बीमारियां ना लगे। किसान को ड्रोन यूज करने के लिए परमिट किया जाएगा, जिसके माध्यम से वो छिड़काव कर सकता है, अपना सर्वे कर सकता है, ठीक है। तो ये सारी व्यवस्थाएं की जा रही हैं। Ken Betwa link project to benefit nine point one lakh hectare farmland, तो केन और बेतवा नदी को जोड़ा जा रहा है उसके, जिससे कि कम से कम 9.1 लाख हेक्टेयर भूमि के जो किसान हैं उनको फायदा होगा। तो ये एग्रीकल्चर फूड प्रोसेसिंग सेक्टर का आ, कमाल है। और फिर इसके बाद अगर हम बात करें फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट की, तो इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाना है। मैंने आपको बताया कि फोर फैक्टर्स हैं, किसी भी चीज को प्रोडक्शन करना है तो सी डबल एल कैपिटल उसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद एमएसएमई सेक्टर, क्योंकि ये micro small and medium enterprises, क्योंकि सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट इसमें है, लोगों के पास स्वरोजगार के साधन होते हैं, तो ऐसे में इसको बढ़ावा दिया जाएगा। और उसमें क्या किया जा रहा है, इंटरलिंकिंग उद्यम, ई श्रम, एनसीएस, असीम पोर्टल, इनको आपस में जोड़ दिया जाएगा, सो that MSME MSME जो सेक्टर हैं ये मार्केट तक रीच बनाए। कहीं एम्प्लॉय है और एम्प्लॉय के साथ साथ कुछ लेबर्स हैं तो उन तक भी सबके पास रीच बने। इसके साथ साथ सो that जो एमएस एमएसएमई सेक्टर है वहां पे प्रोडक्शन बढ़ जाए। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो क्या होगा, जो लोग इसमें कार्य कर रहे हैं उनके पास इनकम आएगी। एजुकेशन की बात करें तो चूंकि कोविड सिचुएशन में ऑफलाइन क्लासेस बंद हो गई थी, ऑनलाइन हमारे लिए एक चैलेंज था। जैसे धीरे धीरे लोग यूट्यूब, जूम, अलग अलग मोड से स्टूडेंट और टीचर के बीच में एक कनेक्टिविटी बनी और इसी को, इस खाई को पाटने के लिए सरकार चैनल्स लॉन्च करने जा रही है। One class one TV channel programme expanded from 12 to 200 TV channel. अभी 12 टीवी चैनल चल रहे हैं पढ़ाई के लिए, तो वन क्लास वन टीवी, एक क्लास एक टीवी, और इस तरीके से अब 200 टीवी चैनल्स यहां पर बनाने की बात चल रही है। High quality e content through digital teachers, उनके माध्यम से अच्छा कंटेंट दिया जाएगा सो that आप समझ पाएं, जो कि हमारे Prince में दिया जाता है। Launch of dash स्टैक ई पोर्टल और इसके अलावा virtual library, virtual labs, so that जो स्कूल की सुविधा, स्कूल बंद भी रहें तो भी बच्चे अपनी लाइब्रेरी से बुक पढ़ सके, लेबोरेटरी में अपने प्रैक्टिकल कर सके। इसके बाद कार्बन न्यूट्रल, यानी कि हम इन्वायरमेंट का भी ध्यान रखेंगे, तो बजट में हमारे इन्वायरमेंट को भी एक महत्वपूर्ण कंसर्न बना के रखा गया है और ये प्रयास किया जा रहा है कि हम कम से कम कार्बन इमिशन करें। अगर इसके बाद हम बात करें रेलवे बजट की, तो रेलवे बजट में हमें ये देखना है, एक तो 400 वंदे भारत ट्रेन चलाई जाएंगी। दूसरी चीज, जो रेलवे के पास एक रुपए आता है, रेलवे एक रुपए जो कमाती है उसमें से कितना उसे खर्च करना पड़ता है, उसका ऑपरेटिंग रेशियो क्या है। तो एक रुपए में होते हैं 100 पैसे, 100 पैसे में से 98.93 पैसे ट्रेन रेलवे खर्च करता है। ये रिवाइज एस्टिमेट है, दिस इज ऑपरेटिंग रेशियो. एक रुपए जो कमाता है उसमें से 98.93 पैसे उसके खर्च हो जाते हैं सभी चीज ऑपरेट करने में, जिसमें ट्रेन चलाने के लिए जो डीजल चाहिए, बहुत सारे लोग उसमें लगे होते हैं, ड्राइवर से लेके कुली से लेके जो भी चीजें हैं, सबको जो काम जा रहा है वो ऑपरेटिंग रेशियो है। अगले साल का टारगेट है कि हम इसको कम करें सो दैट जो रेलवे का फायदा है वो बढ़ जाए, क्योंकि 100 पैसे, 100 पैसे में से 98 पैसे तो इसी में खर्च हो गए, मींस 2 पैसे का फायदा हुआ। तो रेलवे को फायदा बढ़ाना है, इसका मतलब ये ऑपरेटिंग रेशियो को कम करना है, तो 96.98 का टारगेट रखा गया है, ठीक है। और अगर हम ये देखें कि रेलवे को अर्निंग कहां से ज्यादा होती है, पैसेंजर ट्रेन से या मालगाड़ी से, फ्रेट कॉरिडोर से, फ्रेट जो मालगाड़ियां हैं, तो आप पाएंगे कि यहां पर देखेंगे ये वाला जो कॉलम है मींस डार्क कलर का, ये बड़ा है और ये रिप्रेजेंट करता है फ्रेट को। इसका मतलब revise estimate current financial year की बात करें तो यहां पर 1,45,275 करोड़ रुपए फ्रेट से आते हैं, मालगाड़ी से आते हैं, माल भाड़े से आते हैं। वहीं 44,375 करोड़ रुपए हम यात्री ट्रेनों से कमाते हैं। और अगले साल का टारगेट रखा है कि भाई हम यात्री ट्रेन का भी बढ़ाएं प्रॉफिट, वहां पर 58,500 करोड़ रुपए का टारगेट रखा है। वहीं जो फ्रेट है यानी कि माल भाड़ा है उसमें 1,65,000 करोड़ रुपए उससे फायदा हमें हो। तो इस तरीके से आज हमने बात करी Union Budget 2022-23 के बारे में। आशा करता हूं कि आज का ये विषय आपको समझ में आया होगा। मैं जल्द ही एक नए विषय के साथ मिलता हूं, तब तक के लिए देखते रहिए Prince Civil Services YouTube channel. Thank you.